हेलो एवरीवन, मैं welcome करती हूँ आप सभी का JustBeginliterature पे। मैं आपकी होस्ट, आपकी मेंटर welcome करती हूँ आप सभी का। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ UP TGT ENGLISH से रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन। बहुत सारे लोगों की डिमांड पर मैं ये बैच स्टार्ट कर रही हूँ और इस वीडियो में आपको क्या-क्या फैसिलिटी आने वाले इस कोर्स में मिलने वाली है, इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए मेरा इंट्रोडक्शन। मैंने ब्रीफ में अपना इंट्रोडक्शन डाला है, हालांकि आप में से बहुत सारे लोग मुझे जानते भी हैं और ये है मेरा इंट्रोडक्शन। अब बात आती है मेन कि इस बैच में आपको क्या मिलेगा। ये सबसे पहले मैं आपको याद दिला दूं कि ये बिल्कुल एक फ्रेश बैच है। सन 2022 की जो वैकेंसी आई है उसके लिए बिल्कुल फ्रेश बैच है। किसी भी तरीके की रिकॉर्डेड क्लासेस में अवेलेबल नहीं रहेगी क्योंकि ये लाइव बैच होगा। सेकंड, इसमें पीडीएफ नोट्स अवेलेबल होंगे। पीडीएफ के साथ साथ इसमें हैंड रिटन नोट्स भी अवेलेबल हैं, यानी कि अगर कहीं मुझे ऐसा लगता है कि कोई इन्फॉर्मेशन जो प्रिंट में रिलेट करने वाली थी और वहाँ नहीं दी गई है तो मैं वो चीज़ हैंड रिटन में आपको प्रोवाइड करवा देती हूँ। फैसिलिटीज़, जब भी आप इस कोर्स को वेबसाइट के थ्रू परचेज़ करेंगे तो आपको वहाँ पे दो ऑप्शंस मिलेंगे। एक तो आप उसके साथ लाइव जुड़ सकते हैं, दूसरा आप उसमें देखेंगे आपको डाउनलोड का ऑप्शन भी मिलेगा, तो जब आप डाउनलोड करेंगे आप ऑटोमेटिकली उसको प्रिंट भी कर सकते हैं। जितनी बार भी आप चाहें डाउनलोड कर सकते हैं, जितनी भी बार चाहें आप उसको प्रिंट करा सकते हैं। नेक्स्ट है, ये जो ऑनलाइन क्लासेस हैं अगर कोई नहीं देख पाया तो वो बाद में रिकॉर्डेड फॉर्म में अवेलेबल रहेगी, आप उसको बार बार रिविजिट कर सकते हैं। जितना भी आपके ग्रामर के टॉपिक्स हैं, पार्ट ऑफ स्पीच है, स्पेलिंग है, पंक्चुएशन है, प्रपोजिशन है, उससे रिलेटेड सारी की सारी एक्सरसाइजेस इस पीडीएफ में कवर की जाएगी, पीडीएफ फॉर्म में आपको दी जाएगी। फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर को कवर किया जाएगा। जो भी आपके राइटर हैं सिलेबस में, जॉन गॉल्सवर्दी हैं, मिल्टन है, वर्ड्सवर्थ हैं, शेक्सपियर है और इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं, तो उनको डिस्कस किया जाएगा। इंपॉर्टेंट समरीज को भी आपको बताया जाएगा क्लास में कि किस में क्या चीज़ पढ़नी है और क्या है ऐसा जो आप कम वैल्यू थोड़ा हद तक छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट है वीकली टेस्ट होंगे। हफ्ते में अगर 3 दिन क्लास होगी या 4 दिन क्लास होगी, उसका रिमाइंडर आपको वेबसाइट के थ्रू दे दिया जाएगा। आपको तरह तरह की जो टाइमली अपडेट है वो मिल जाएंगी। नेक्स्ट है मेरे पास इस बैच में आपके लिए 5 मॉक टेस्ट, यानी कि हर मॉक टेस्ट में 125 क्वेश्चंस होंगे विद आंसर कीज, वो आपको दे दिए जाएंगे। अगर इतने कंटेंट के बाद भी, मतलब इस स्लाइड में कुछ ऐसा है जो आपको नहीं समझ आया मेरे बताने के बावजूद भी, तो आप कॉल पे भी पूछ सकते हैं। ये नंबर है, टाइमिंग्स आपके सामने है, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए रिगार्डिंग फीस, कोर्स, आप उससे रिलेटेड भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। I hope कि इस स्लाइड में जितना भी आपको मटेरियल समझाया गया या बताया गया कुछ हद तक क्लियर हो गया होगा। बाकी आप कॉल पे पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you so much, thank you so much for joining.